चलिए फ्रेंट्स आते हैं अगले क्वेश्चिन पर बड़ा सिंपल सा क्वेश्चिन है आपको डेफिनेटली बनना चाहिए हां एक दो पॉइंट्स है वहां पर पॉसिबल है कि आपको थोड़ा बहुत कंश्यूजन हो अदर्वाइस कुछ है नहीं इस क्वेश्चिन के दर तो एक बार एक काम करते हैं पूरा एक बार रीडिंग कर लेते हैं क्या कहता है फ्रॉम फॉल्विंग इंफर्मेशन प्रिपेर प्रॉफित और लॉस अकाउंट्स फॉर्फित में दिया हुआ है सीधा सीधा क्रेजिट साइड में लिखेंगे जानकारी आपको पूरी होग फिक है तो यह आ जाएगा प्रॉफित और लॉस में रेंट हमने जो पे किया है यह भी हमारे एक्सपन्स है इंडारेक्ट उप्रें रेंट हुआीजिट में आएग वही प्रॉफित साइड में आएगी Output IGST ना तो हमारा expense है ना तो हमारी income है Output IGST हमारी liability होती है और ये appear होती है balance sheet में Assets and liabilities किदर आते हैं balance sheet में इस बात का हम को ध्यान रखना है Discount received हमारी income है तो profit and loss में Printing and stationary profit and loss में Legal charges profit and loss में Bad debt profit and loss Loss by fire profit and loss Depreciation profit and loss And input IGST हमारा Asset होता है ये appear होगा Balance sheet में ठीक है Simple है तो चलिए अब सीधे आते हैं Format पे ये हमने format बनाया और यहां हम क्या लिखेंगे Profit and loss Account For the year Ended 31st March 2020 ठीक है 35,000 Salary Commission paid 19,000 19,000 Commission Paid Interest on loan 5000 5000 Interest on loan ठीक है Advertisement 8,000 8,000 8,000 ELA क्या हमने Advertisement Interest received 8,000 By Interest received 8,000 ठीक है Output GSTV करे नही आयाएगा Discount received 6,000 Discount received 6,000 Okay Printing and stationery 4,000 Printing and stationery 4,000 Legal charges 10,000 10,000 Legal Charges उसके बाद Bad debt है 2,000 2,000 Bad debt हो गया फिर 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 Loss by fire 6,000 6,000 Loss by fire Depreciation 4,000 4,000 आपका Depreciation ठीक है चल So 128 and 6 कितना हो जाएगा 134 अब इसको मैं rough में लिखता हूँ ठीक है 134 क्यों मुझे मालूम नहीं है कि इस तरफ का total कितना है करके देखते है 19,000 5,000 8,000 4,000 10,000 2,000 6,000 and 4,000 98 आ रहा है इस पार हम देख भी ले 98 और 34 तो कितना आना चीए 36 आन से एक बार देखें 36 बराबर है तो अब मैं यहां पर क्या करूँगा 134 इधर भी लिखा मैंने और 134 इधर भी लिखा ठीक है और यह हुझाएगा 2 net profit ठीक है यह आजाएगा 36,000 इसी तरीके से Profit and Loss बनाना है सिंपल है आगे मिलते हैं अगे क्वेश्चिन में बबाए भाइ